So welcome back to the channel guys और आज की इस वीडियो लेक्चर में हम देखेंगे कॉन्ट्रैक्ट के बारे में, ठीक है? इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 ठीक है? सो देखिए कॉन्ट्रैक्ट बेसिकली क्या होता है? तो इस चीज़ को समझने के लिए जो कॉन्ट्रैक्ट वर्ड है तो मैंने यहाँ पे कुछ टर्म्स लिखे हुए हैं, ठीक है? तो इन चीज़ों को हम समझेंगे वन बाय वन। तो सबसे पहले हम देखेंगे कॉन्ट्रैक्ट होता क्या है। तो बेसिकली देखिए दो पार्टीज़ होती हैं, टू पार्टीज़, कोई भी जैसे आप और मैं हैं, तो हम दोनों आपस में कोई म्यूचुअल नेगोशिएशंस करके कोई लेन देन करते हैं किसी चीज़ के लिए लेके, ठीक है। सपोज़ कोई कार, अगर आपकी कार है और मुझे वो चीज़ चाहिए तो आप और मैं उस चीज़ के लिए लेन देन करेंगे, ठीक है। मैं कुछ आपको कंसिडरेशन यानी कि मनी दूंगा, ठीक है। जो वर्ड मैंने यहाँ पे लिखा है कंसिडरेशन, ये देखिए, ठीक है, ये जो कंसिडरेशन वर्ड है it simply means something in return, ठीक है। तो इस चीज़ को मैं आपको कुछ समथिंग इन रिटर्न दूंगा और आप मुझे कार दोगे, तो तब हमारे बीच में क्या होगा, एक कॉन्ट्रैक्ट होगा और वो जो पूरा फुलफिल हो जाएगा तो कहेंगे कॉन्ट्रैक्ट is successful. अब हो सकता है कि बीच में जो है आप मुकर जाओ या मैं मुकर जाऊँ पैसे देने से, या आप मुकर जाओ कार देने से, तो हो जाएगा ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। ये सारी चीज़ें जो हैं आती हैं इस कॉन्ट्रैक्ट में। तो देखिए ये टू पार्टीज़ होनी चाहिए सबसे पहले एसेंशियल एलिमेंट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। और मैंने बोला था कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है। देखिए कॉन्ट्रैक्ट जो है तीन चीज़ों से मिलके बनता है। अगर हम इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 पढ़ते हैं, ठीक है, तो कॉन्ट्रैक्ट जो है अराइज होता है तीन चीज़ों से फॉर्म होता है। पहली चीज़ जो होती है एग्रीमेंट, ठीक है, एग्रीमेंट। दूसरी चीज़ जो है वो होती है standard form contract, standard form contract. और तीसरी चीज होती है प्रॉमिसरी एस्टॉपल, एस्टॉपल, प्रॉमिसरी एस्टॉपल, ठीक है। तो ये जो गाइस है, ये जो तीन चीजें हैं, by agreement, by standard form and by promissory, promissory estoppel, इन तीनों, इन तीनों चीज़ों से एक कॉन्ट्रैक्ट का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो हम सबसे पहले देखेंगे कि एग्रीमेंट से कैसे होता है। तो देखिए गाइस, हमारी लाइफ में बहुत सारे हम एग्रीमेंट्स करते हैं और ये कहावत है कि all agreements are contract, sorry all contracts are agreement, but all agreements are not contract.
ठीक है, अब मैंने ऐसा इसलिए क्यों कहा, all contracts are agreement but all agreements are not contract. देखिए एग्रीमेंट क्या होता है पहले वो समझेंगे, उसके बाद हम देखेंगे कि कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है। देखिए प्रॉमिस होता है, ठीक है, यानी कि मैंने कोई चीज़ आपको प्रॉमिस की, ठीक है, मैं प्रपोज़र, मैं प्रपोज़र, आप प्रपोजी, मैंने आपको प्रपोज किया, ठीक है, तो वो चीज़ आपने एक्सेप्ट की, ठीक है। देखिए ये सारी जो चीज़, चीज़ें आ रही है ना टर्म्स, तो यही चीज़ें होती हैं मिलके कॉन्ट्रैक्ट का निर्धारण करती हैं। जैसे कि मैंने आपको अभी क्या बोला, मैंने कहा एक proposer, me as a proposer, proposer और you as a proposee. Proposer is the one to whom the proposal is being made and the, uh, sorry, this proposer, proposer is the one to who makes the propose to the proposee, ठीक है। इसी को हम ऑफरर या फिर ऑफरी कह लें तो कोई गलत तो नहीं होएगा, है ना। अगर इसी को हम प्रपोजर को मैं ऑफरर बोल दूं, क्वेश्चन मार्क क्यों लगा बीच में, प्रपोजर को अगर मैं ऑफरर बोल दूं तो कुछ गलत तो नहीं होएगा। और प्रपोजी को मैं ऑफरी बोल दूं तो भी कुछ गलत नहीं होगा, ठीक है। तो प्रपोजर जो होगा वो किसी चीज़ के लिए प्रस्ताव प्रपोज करेगा, ठीक है, किसको करेगा, प्रपोजी को करेगा। In the same sense offerer जो होगा वो ऑफर देगा किसको, ऑफरी को देगा, ठीक है। तो प्रपोजल और ऑफर क्या हो गया, दोनों सेम वर्ड हो गए, यहाँ से ये चीज़ निकल के आई। अब देखिए कॉन्ट्रैक्ट की लैंग्वेज में बात करूं तो अगर प्रपोजर ने प्रपोजी को कोई प्रपोजल दिया या ऑफरर ने ऑफरी को कोई ऑफर दिया तो मिलके क्या बना, प्रॉमिस। भाई मैं वचन देता हूँ, प्रॉमिस करता हूँ, ठीक है। ये जो तीन चीज़ हो गई, प्रॉमिस, प्रपोजर, प्रपोजी, ठीक है। तो यही जो चीज़ है, जैसे मैं आपको एक चीज़ समझा रहा था कि एग्रीमेंट जो होता है, एग्रीमेंट के थ्रू हम देखेंगे कॉन्ट्रैक्ट को, यानी कि हमारी ज़िंदगी में, हमारी आम ज़िंदगी में बहुत सारे हम एक दूसरे से कांटेक्ट करते हैं, ठीक है। और वो कुछ कॉन्टैक्ट्स फॉर्मल होते हैं, कुछ इनफॉर्मल होते हैं, यानी कि कुछ ऐसे कॉन्टैक्ट होते हैं जो कि लीगली हम क्या कर सकते हैं, आगे चल के उसे कॉन्ट्रैक्ट के रूप में चेंज कर सकते हैं। यानी कि agreement enforceable by law is contract, सीधा ये बोल ले, जिसमें कंसिडरेशन भी होता है, यानी कि बदले में इन रिटर्न समथिंग, और ऑब्जेक्ट जो होता है वहाँ पे, यानी कि किस चीज़ के लिए हम वो एग्रीमेंट कर रहे हैं, वो सारी जो चीज़ें होती हैं, ऑब्जेक्ट हो गया, कंसिडरेशन हो गया, ये सारी चीज़ें लॉफुल होती है, लीगल होती है, ठीक है। तो अभी इसकी डेफिनेशन देखेंगे जल्दी से, तो देखेंगे बाद में डेफिनेशन थोड़ी देर में, लेकिन पहले समझते हैं एग्रीमेंट क्या होता है। तो गाइस, तो मैंने बोला था हम अपनी लाइफ में बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे चीज़ें प्रॉमिस वगैरह करते रहते हैं, ठीक है। तो ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई ना, प्रपोजल, प्रपोजी, प्रोमिस, ये भी आएंगी आगे चल के। तो पहले मैं आपको थोड़ा सा ये एग्रीमेंट भी आएगा, सब चीज़ समझाऊंगा। लेकिन जो चीज़ अगर मान लीजिए एग्रीमेंट है, जैसे कि मैंने आपको, मैं कोई इनफॉर्मल इनविटेशन दे रहा हूँ, ठीक है, कि आप मेरे नेबर हो, पड़ोसी हो, और आप आओ मेरे घर पे चाय पीने, ठीक है। आप आते हो वही शाम को, ठीक है, कि भाई साहब आपने मुझे इनवाइट किया था, आपने मुझे ऑफ़र दिया था चाय का, आपने मुझे प्रपोज़ल दिया था चाय का, ठीक है। सो ये देखिए लिखा हुआ मैंने प्रपोज़ल या ऑफ़र, तो आपने मुझे भाई चाय का ऑफ़र दिया था। अब देखिए क्या वो आप, अगर मैं आपको चाय ना पिलाऊँ, आप मेरे घर में आ गए, अगर मैं आपको चाय ना पिलाऊँ तो क्या आप कोर्ट जा सकते हैं कि भाई साहब इनने मुझे ना ऑफ़र दिया था, इनने मुझे प्रॉमिस किया था, इनने मुझे प्रॉमिस किया था कि इनने ये मुझे चाय पिलाएंगे, लेकिन इनने जो है अपनी प्रॉमिस को नहीं माना और मुझे चाय नहीं पिलाई, तो इसलिए इनको शू किया जाना चाहिए और मुझे जो है ये लायबल है इस चीज़ के लिए और मुझे जो है इसके लिए कंपनसेशन मिलना चाहिए, ठीक है, इन्होंने मेरा वक्त बर्बाद किया। तो ये सारी चीज़ें जो है कोर्ट की नज़रों में नहीं देखी जाती, it's not comparable, ये सारी चीज़ें हैं बुलशिट, ठीक है। तो ये कोई वैलिड चीज़ें नहीं है, इसलिए कहते हैं कि all agreements enforceable by law, यानी कि सिर्फ वही एग्रीमेंट जो इन्फोर्सेबल बाय लॉ है, ठीक है, ये लिखा हुआ है मैंने कहीं पे, agreement enforceable by law is contract, ठीक है। इसमें जो है बहुत सारी चीज़ें डिफर करती है, जैसे कि कंसेंट होनी चाहिए, ठीक है, और बाकी मैंने आपको बताया कंसिडरेशन, ऑब्जेक्ट, ये सब चीज़ें। सो एक बार चलेंगे डिटेल में थोड़ा सा, तो यहाँ पे मैं आपको थोड़ा लेके चलता हूँ। तो मैंने आपको एक चीज़ समझाई कि चाय वाला एग्जांपल, और वहीं पे मैं अगर आपको कार वाला एग्जांपल दूँ कि मैं आपको अपनी कार बेच रहा हूँ, आप मुझे बदले में पाँच लाख रुपए दो, अगले दिन आप दो लाख रुपए लेके आ गए, मैंने एक्सेप्ट कर लिया, दो लाख रुपए आपसे ले ली और फाइनली मैंने आपको कार नहीं दी, ठीक है। तो अब ये चीज़ जो है मैं लीगली बाउंड हो गया, मैंने आपसे पैसे लिए, समथिंग इन रिटर्न लिया, ठीक है। अब मैं अपना जो है प्रॉमिस क्या हुआ नहीं निभा रहा हूँ, तो फिर आप कोर्ट जा सकते हैं बेशक, और कोर्ट जो है इसको वैल्यू भी देगा और मुझे जो है फोर्स भी कर सकता है, करेगा कि भाई या तो मैं तुम्हें जो तुम्हारी जो वैल्यू है वो वापस करूँ अगर मुझे नहीं बेचना, और अगर मैंने प्रॉमिस किया है तो I sell sell you the car, ठीक है। रीजंस हो सकते हैं, तो क्या रीज़न होंगे देखते हैं। तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 के अंदर हम, आप समझ गए ना, मतलब एग्रीमेंट क्या ही होते हैं। तो देखिए इसके हम कुछ बेसिक्स देख लेंगे कि क्या क्या बेसिक्स होते हैं, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट फॉर्मेशन के बेसिक्स क्या क्या होते हैं। सो कॉन्ट्रैक्ट के बेसिक्स ये होते हैं, जैसे कि हमने सबसे पहले क्या देखा, हमने पहले देखा कॉन्ट्रैक्ट में सबसे पहले क्या होता है, एक अ, इसको हम सेक्शन वाइज डील करते हैं गाइस। सेक्शन टू ए आपने देखा होगा अपनी बेयर एक्ट्स में, ठीक है। Section two A basically deal करता है, बोलता है, इसकी बेयर एक्ट की लैंग्वेज है, when one person signifies to another his willingness to do or abstain from doing anything with a view to obtaining the assent that other to such act or abstinence, he is made, he is said to make a proposal, ठीक है। तो ये जो है प्रपोजल की बात करता है, जैसे कि मैंने आपको बताया था, ठीक है। प्रपोजल यानी कि वही वाली चीज़ हो गई, मैंने आपको किसी चीज़ के लिए प्रस्ताव दिया, ठीक है, प्रपोजल दिया, and it is now up to you that either you accept this proposal or not. What I am saying, either you accept this proposal or not, यानी कि बात आई किसकी, एक्सेप्टेंस की, ठीक है। आप स्वीकार करो या आप ना करो, आप बाध्य नहीं हो, ठीक है।
आप या तो हाँ करोगे या ना करोगे, हाँ, आप या तो कार बेचोगे या नहीं बेचोगे, ठीक है, वही बात होती है, आप या तो चाय पिलाओगे या नहीं पिलाओगे, ठीक है, आप सो वही वाली चीज़ें हैं। लेकिन इसमें कुछ चीज़ें एलिमेंट्स ऐसे हैं जो कि इन्फोर्सेबल बाय लॉ करवाते हैं, ठीक है, और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो सब नॉर्मल सिंपल एग्रीमेंट्स हो जाते हैं। तो ये जो है कॉन्ट्रैक्ट के नीचे मैं इसलिए डाल रहा हूँ क्योंकि ये सारे एसेंशियल्स हैं जो कि आपको एक लेके आएँगे एक proper legal, legal, uh, way to make a contract, जिससे आप किसी को भी मतलब बाउंड कर सकते हो कि भाई तूने ये प्रॉमिस किया था इसको फुलफिल कर। सेक्शन टू बी डील करता है एक्सेप्टेंस के बारे में, और इसकी अगर मैं बेयर एक्ट की लैंग्वेज बताऊं तो it simply says कि when the person to whom the proposal is made signifies his assent thereto. Thereto का मतलब यहाँ पे होता है गाइस, ये जो सेक्शन ए में दिया है ना, टू ए में, कि when one person signifies to another his willingness to do और to abstain from doing anything, यानी कि कोई भी एक व्यक्ति जब अपनी विलिंगनेस को सिग्निफाई करता है दूसरे पर्सन पे किसी चीज़ को करने या किसी चीज़ को ना करने के लिए, और उस चीज़ में ऑब्टेन करता है उस व्यक्ति की एसेंट, उस व्यक्ति की हामी वो ले लेता है कि क्या वो चाहता है इस चीज़ को करने के लिए इन the same manner. तो यहाँ पे ये चीज़ है कि where the, uh, section two B acceptance की जो बेयर एक्ट की लैंग्वेज है, it talks about when the person to whom the proposal is made signifies his assent thereto, यानी कि इन the same manner जैसे टू ए था तो the proposal is said to be accepted, a proposal when accepted becomes a promise. अब यहीं पे गाइस बात आती है एक्सेप्टेंस के साथ साथ किसकी, प्रॉमिस की, ठीक है। To say definitely that you will do और not do something और that something will happen, ये तो गूगल लैंग्वेज है, तो बेसिकली मेरा यहाँ पे वक्त ये नहीं था, मैं बस आपको बता रहा था कि जब कोई भी प्रपोजल हो वो एक्सेप्टेंस एक्सेप्टेड हो जाए तो उसे फर्दर हम प्रॉमिस बोल सकते हैं, ठीक है। तो प्रॉमिस और एक्सेप्टेंस सेक्शन टू बी में दिए हुए हैं। फिर उसके बाद section two C, two C deal करता है किस चीज़ को लेके। अब देखिए प्रॉमिस हो गया, ठीक है। अब section two C Indian contract act का डिफाइन करता है जिनके बीच में ये प्रपोजल हो रहा है ना, यानी कि किसके बीच में हो रहा है, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था। एक हो गया प्रॉमिसर, दूसरा हो गया प्रॉमिसी, ठीक है।
The person making the proposal is called the promiser, right? And who is promisee? The person accepting the proposal, ठीक है, is called the proposi. समझ में आ गया, ये तो क्लियर है। उसके बाद section two D, section two D deal करता है कि when at the desire of the promise the promise the promisee और any other person has done और एब्सटेन फ्रॉम डूइंग। देखिए ये तीन, अगर इस वाली लैंग्वेज को आपको पढ़ना है सेक्शन टू डी, ठीक है, तो ये जो है तीन, अ, कंटेक्स्ट में आप देख सकते हैं। पहला तो ये पास्ट टेंस की बात करता है कि when at the desire of promiser the promise और any other person has done और एब्सटेन फ्रॉम डूइंग। दूसरा ये है प्रेजेंट टेंस की बात करता है और डस और एब्सटेन फ्रॉम डूइंग। और तीसरा जो है ये फ्यूचर की बात करता है और promises to do और to abstain from doing something, such act और एब्सटेंस और promise is called a consideration. क्या, क्या बोला इसने? कंसिडरेशन, ठीक है, यानी कि समथिंग इन रिटर्न, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था। कार बेचने और खरीदने के संदर्भ में कार मेरे लिए क्या हो गई? कार मेरे लिए एक ऑब्जेक्ट हो गई, ठीक है, जैसे मैंने बताया था लीगल ऑब्जेक्ट होना चाहिए, लीगल कंसिडरेशन होना चाहिए। तो कार मेरे लिए क्या हो गई? ऑब्जेक्ट हो गई। और आप लोग के लिए कार क्या हो गई? और आप लोग मतलब जो सेकंड पर्सन है जिसकी कार है, जिसको मैं क्या दे रहा हूँ, कैश दे रहा हूँ ना, पाँच लाख रुपए, दो लाख रुपए, जो कुछ भी दे रहा हूँ, whatever required by the seller, ठीक है, जो भी उसकी डिमांड है उसको मैं उसके हिसाब से उसको पैसा दे रहा हूँ, तो उसकी कार है, तो उसका प्रोडक्ट है, ठीक है, मैन्यू, आ, तो मैंने उसको उसके हिसाब से उसका जो भी कंसिडरेशन था समथिंग इन रिटर्न मैंने दे दिया। क्या दिया? मैंने उसको कैश दिया, तो उसके लिए कंसिडरेशन क्या हुआ? कार हुई। और मेरे लिए कंसिडरेशन क्या हुई? अ, नहीं, उसके लिए कंसिडरेशन क्या हुआ? कैश हुआ। मेरे लिए कंसिडरेशन क्या हुई? कार हुई, ठीक है। तो सेक्शन टू डी जो है कंसिडरेशन की बात करता है। फिर जाके सेक्शन टू ई, जब ये सब बात हो गई proposal, acceptance, promiser, promisee, consideration की, तो तब जाके सेक्शन टू ई में हम क्या देखेंगे? सेक्शन टू ई में हम देखेंगे एग्रीमेंट, ठीक है। तो अब हम आगे किस पे? एग्रीमेंट पे। जब हमने ये चारों एलिमेंट्स देख लिए, प्रपोजल है, एक्सेप्टेंस है, ठीक है, और प्रपोजल और एक्सेप्टेंस मिलके क्या बनाते हैं? प्रॉमिस, ठीक है। और जो है प्रॉमिसर और प्रॉमिसी कौन होते हैं ये देखा है, कंसिडरेशन देखा, और ये जो चारों चीज़ें मिलके एग्रीमेंट बनाती हैं, ठीक है। एग्रीमेंट की डेफिनेशन गाइज है कि every promise and every set of promises, Every promise और every set of promises forming the consideration for each other is an agreement. ठीक है, फिर उसके बाद हम सेक्शन टू एफ में जाएँगे। सेक्शन टू एफ बोलता है कि promises which form the consideration और part of the consideration for each other are called reciprocal promises. इसकी बेयर एक्ट की लैंग्वेज में दोबारा देखेंगे, promises, promises which form the consideration और part of the consideration for each other are called reciprocal promises. समझ गए आप बात को? ठीक है, यानी कि जो है कॉन्सिडरेशन जब दोनों पार्टीज के लिए फॉर्म करते हैं, ठीक है, तो उस चीज़ को बोलते हैं रेसिप्रोकल प्रोमिसेस। वही कार वाला एग्जांपल ले लीजिए, कार वाले को बदले में पैसे मिले, पैसे वाले को कार मिला, तो यानी कि दोनों ने प्रॉमिस करके आपस में क्या हुआ, ये हो गया रेसिप्रोकल प्रोमिसेस। समझ रहे हैं? उसके बाद सेक्शन टू जी, हाँ जी, हाँ जी, section two G, section two G जो है डील करेगा किससे, एग्रीमेंट की बात करता है ये। जो कुछ भी एग्रीमेंट हुआ, ठीक है, क्या वो एग्रीमेंट वॉइड तो नहीं है? वॉइड कब होगा? एग्रीमेंट तो होगा, लेकिन वॉइड कब होगा ये भी देखेंगे आगे चल के। बेसिकली वॉइड का मतलब क्या होता है, यानी कि जिसमें जो चीज़ लॉ में इन्फोर्स हो ही नहीं सकती, कोर्ट ऑफ लॉ में लेके जा ही नहीं सकते जिस केस को, ठीक है, तो वो चीज़ क्या हो गई, वॉइड, यानी कि वो एग्रीमेंट भी क्या हो जाएगा, वॉइड हो जाएगा। अब देखिए एक एग्जांपल ले लेते हैं इसमें वॉइड एग्रीमेंट में, क्योंकि एग्रीमेंट ही जो मिलके क्या बनाता है, कॉन्ट्रैक्ट बनाता है। तो वॉइड एग्रीमेंट में हम कैसे देखेंगे कि सपोज मान लीजिए आपके और मेरे बीच में एक ट्रक है, उसके भी उसका एक सौदा हुआ, ठीक है, आप ट्रक वाले हैं, मैं आपको पैसा दे रहा हूँ, ठीक है। अब जो क्या है देखेंगे लेन देन में, एग्रीमेंट में हम दो चीज़ें यहाँ पे देखेंगे, ऑब्जेक्ट प्लस कॉन्सिडरेशन। इस चीज़ से हम समझ लेंगे कि वॉइड एग्रीमेंट क्या हो जाएगा, कॉन्सिडरेशन। देखिए ऑब्जेक्ट क्या है, ट्रक खरीदना और ट्रक बेचना, ठीक है।
ये क्या इलीगल है? नहीं है ना खरीदना बेचना, किसी चीज़ का खरीदना और बेचना इलीगल तो नहीं है, खासकर ट्रक का। वहीं पे कंसिडरेशन में मैं आपको पाँच लाख रुपए दे देता हूँ। कितने देता हूँ? पाँच लाख रुपए। प्लस आपकी डिमांड है कि यार मुझे पाँच लाख रुपए के साथ साथ कोई ऐसी चीज़ दे दो, यानी कि आप जो है किसी चीज़ के एडिक्टेड हो। अब किस चीज़ के एडिक्टेड हो भाई? आप नशे के एडिक्टेड हो, आपको चाहिए चरस, वीट, ठीक है, चरस। सो आप चरसी हो, ठीक है, don't take it otherwise, just for sake of example. अब देखिए क्या ये जो चरस है, क्या ये लीगल चीज़ है? ठीक है, नहीं है ना, ये लीगल चीज़ नहीं है, ये क्या है? इलीगल है। तो यहाँ पे कॉन्सिडरेशन क्या है? लीगल है, अनलॉफुल कॉन्सिडरेशन है। तो क्या ये एग्रीमेंट वैलिड होगा? हम इसे कोर्ट में लेके जा सकते हैं कि सर जो है ये मुझे जो है ट्रक इन्होंने नहीं दिया क्योंकि मैंने इनको जो है कॉन्सिडरेशन में दे रहा था, कॉन्सिडरेशन में पाँच लाख और मैं साथ में चरस दे रहा था। अब ये क्या बात हुई? मैं इससे आके बोल सकता हूँ कोर्ट में कि क्या मैं चरस दे रहा था, या ये जो है मुझे इन्होंने मुझे ट्रक इसलिए नहीं दी क्योंकि मैंने इनको जो है कॉन्सिडरेशन में चरस दे रहा था, बाकायदा ये मुझसे आठ लाख रुपए मांग रहे थे, मैंने कहा पाँच लाख ले लो, बाकी की मैं चरस दे देता हूँ। तो ये चीज़ जो है पॉसिबल नहीं है, तो ये चीज़ हो जाएगी अनलॉफुल, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई अनलॉफुल, तो इसलिए ये कॉन्ट्रैक्ट हमारा क्या हो गया, सॉरी एग्रीमेंट हमारा क्या हो गया, वॉइड, ठीक है, नल एंड वॉइड बोलते हैं लीगली, यानी कि उसमें कुछ है ही नहीं। सेक्शन देखिए एग्रीमेंट हुआ, वॉइड एग्रीमेंट हुआ, सेक्शन टू जी के बाद आता है सेक्शन टू एच। अब यहाँ पर ये जो है चीज़ है, जिस चीज़ के लिए हम बात कर रहे हैं ना, कॉन्ट्रैक्ट, इस चीज़ को डिफाइन करता है। और वो कैसे डिफाइन करता है मैं यहाँ पे थोड़ा सा लिख देता हूँ। ऑल एग्रीमेंट्स, देखिए यहाँ पे जो मैंने अभी चरस वाला एग्जांपल बताया था वो एग्रीमेंट तो है, लेकिन वो क्या हम कोर्ट में लेके जा सकते हैं, क्या वो इन्फोर्सेबल बाय लॉ है? नहीं है ना, इसलिए वो वॉइड एग्रीमेंट हो गया। और जो वैलिड एग्रीमेंट होएगा जिसको हम कोर्ट में लेके जा सकते हैं वो क्या हो जाएगा, ऑल एग्रीमेंट जो इन्फोर्सेबल बाय लॉ है तो क्या हो जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा। All all agreements enforceable by law is called contract, या फिर all agreement enforceable by law is a contract.
ठीक है, तो ऐसे करके हम देख लेंगे इसे। उसके बाद कॉन्ट्रैक्ट टू एच में डिफाइन किया है। टू आई में जो है guys it talks about voidable contract. अब देखिए दो चीज़ें होती है, वॉइडेबल और वॉइड, वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट और वॉइड कॉन्ट्रैक्ट। वॉइड कॉन्ट्रैक्ट किसमें है? लास्ट वाला जो सेक्शन टू का लास्ट सब सेक्शन है जिसे हम टू जे बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो गया वॉइड कॉन्ट्रैक्ट। अब देखिए वॉइड एग्रीमेंट और वॉइड कॉन्ट्रैक्ट क्या है। वॉइड एग्रीमेंट तो ठीक है, चलो कोई नहीं, लेकिन जहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट ही वॉइड हो जाएगा तो वहाँ पे जो है क्या क्या एलिमेंट्स होंगे वॉइड कॉन्ट्रैक्ट के, ये सब चीज़ें देखेंगे। जैसे कि अब देखिए इसमें एक, एक चीज़ आती है कंसेंट जो है। अगर मान लीजिए आपके और मेरे बीच में कोई एग्रीमेंट हुआ है और उस एग्रीमेंट में अगर मैंने आपकी सहमति, आपकी कंसेंट ली है और वो कंसेंट जो है फ्री नहीं है, not free, consent not free, ठीक है। अब not free कैसी होती है ये भी चलिए देख लेते हैं इसमें ही। वो फ्री, वो कंसेंट फ्री नहीं होती, या फिर रुक जाइए, कंसेंट not free होता है जिसमें, और यानी कि फ्री कंसेंट नहीं होती, आप ये समझ लीजिए, और जो कि अनलॉफुल है, अनलॉफुल है, ठीक है, enforce, not enforceable in courts, not enforceable in courts, और कॉम्पिटेंसी यानी कि जो भी बंदा जिससे आप कांटेक्ट कर रहे हो, ठीक है, क्या वो कॉम्पिटेंट है कांटेक्ट करने के लिए। अब वो उस चीज़ को कैसे डिफाइन करेंगे, कॉम्पिटेंसी, कॉम्पिटेंसी, ठीक है। तो इस चीज़ को हम देखेंगे कॉम्पिटेंसी, तीन चीज़ से देख लेते हैं इसको कि अनसाउंडनेस, क्या उसकी दिमागी स्थिति ठीक है, अनसाउंडनेस। दूसरा हो जाएगा सॉरी साउंडनेस दूसरा हो जाएगा मेजरिटी इंडियन मेजोरिटी एक्ट के तहत कौन सा बंदा मेजर है, कौन सा बंदा माइनर है, इस चीज़ का डिफाइन क्या हुआ है। जनरली हम एज्यूम करते हैं कि 18 साल से कोई भी ऊपर जो बंदा है वो मेजर है, यानी कि वो कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती है कॉम्पिटेंसी में कि इस बंदे की साउंडनेस चेक की जाती है, ठीक है, यानी कि मेंटल कंडीशन चेक की जाती है और उसके बाद क्या होता है, उसको ये चेक किया जाता है क्या ये मेजर है या कहीं माइनर तो नहीं है, मेजरिटी चेक की जाती है, या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि माइनरिटी चेक कर लेते हैं, कहीं वो माइनर तो नहीं है। तो ये सा, सारी चीज़ें जो हैं कॉम्पिटेंसी में आ गई। उसके बाद ये सारी चीज़ें होती है एक वाइड कॉन्ट्रैक्ट को करने के लिए। कॉम्पिटेंट अगर कौन होगा, जो साउंडनेस होगा, ठीक है, जो मेजर जो मेजर होगा, माइनर नहीं होएगा, वो कॉम्पिटेंट होगा, कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट। एक चीज़ इसमें और आती है नॉट डिस्क्वालीफाइड बाय लॉ, ठीक है, नॉट डिस्क्वालीफाइड बाय लॉ। तो सारी चीज़ें हम सेक्शंस में देखेंगे चलते चलते आगे आगे, ठीक है। अब जैसे मैंने आपको बोला था कि कंसेंट, फ्री कंसेंट, ये वाला जो कंसेप्ट है फ्री कंसेंट का, ठीक है, तो इसको मैं ऐसे आपको एक्सप्लेन कर सकता हूँ। फ्री कंसेंट होनी चाहिए, ठीक है। ये सारी जो चीज़ें हैं ना, इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पे चेंज करता हूँ। फॉर वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, एक वैलिड जो कॉन्ट्रैक्ट है जो इन्फोर्सेबल बाय लॉ होगा, ठीक है, ये जो वाला डेफिनेशन है टू एच की, all agreements enforceable by law is contract, तो उसके लिए क्या होना चाहिए, वो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट होएगा और उसमें क्या होनी चाहिए, फ्री कंसेंट होनी चाहिए। फ्री कंसेंट भी जो है चार चीज़ों से चेक की जाती है, जैसे कि हाँ, एक होता है मिसरिप्रेजेंटेशन नहीं होनी चाहिए, अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं होनी चाहिए, सॉरी अनड्यू इन्फ्लुएंस से पहले होता है कोअर्जन नहीं होना चाहिए, ठीक है, दबाव में नहीं किया जाना चाहिए वो कंसेंट। उसके बाद है अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद मिसरिप्रेजेंटेशन नहीं होना चाहिए, किसी चीज़ को सही बताकर उस चीज़ में ऐसा वाला सीन नहीं होना चाहिए, मिसरिप्रेजेंटेशन। उसके बाद जो है फ्रॉड नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं एक डिफाइन करती हैं कि फ्री कंसेंट नहीं होना चाहिए, यानी कि इसमें आप आगे से क्रॉस का साइन लगा सकते हैं। कहाँ गया, नची नची नची, मतलब ऐसे समझ लीजिए कि वो चीज़ सारी प्री कंसेंट कराएगी जिसमें कोअर्सन नहीं होगा, अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं होगा, मिसरिप्रेजेंटेशन नहीं होगा और फ्रॉड नहीं होगा। और कॉम्पिटेंसी कैसे चेक की जाएगी, जिसमें साउंडनेस, बंदा जो है साउंड होगा, ऑफ साउंड माइंड होगा, मेजर, मेजर होगा, डिस्क्वालीफाइड बाय लॉ नहीं होगा, टू विच ही सब्जेक्ट, ये सारी चीज़ जो है हम देखते हैं कि क्या होता है कि ये कॉन्ट्रैक्ट है। तो गाइस ये था आज की इस वीडियो लेक्चर पे, ठीक है, क्योंकि वीडियो की लेंथ हो रही है लंबी, तो आई होप कि मैं जितना भी मैंने आपको बताया होगा आपने अगर सुना है सारा, ठीक है,
तो आपके माइंड में ये चीज़ क्लियर हो गई होगी कि कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है और कैसे फॉर्म अराइज होता है कोई कॉन्ट्रैक्ट, ठीक। तो चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, यही बोलूँगा। Thanks for watching the video guys, ठीक है।